नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल Facts Behind में। दोस्तों आज हम चर्चा करने जा रहे हैं एक बहुत ही जानी मानी गेम जिसका नाम है PUBG। PUBG जानी PUBG का आपको मतलब बता दें कि इसका मतलब है play announce battle ground. PUBG दोस्तों एक ऐसा बैटल गेम है जिसका नशा आज करोड़ों लोग कर रहे हैं। PUBG एंड्रॉयड और आईओएस में चलने के लिए फरवरी 2018 में लॉन्च हुआ था। PUBG की सक्सेस स्टोरी का अंदाज़ा आप इससे लगा सकते हैं कि PUBG के लॉन्च होने के छः महीने के अंदर ही PUBG को खेलने वाले लोगों की संख्या 100 मिलियन प्लस तक पहुंच गई थी, यानी कि 10 करोड़ से भी ज़्यादा। और ये आंकड़ा 2019 फरवरी में आकर 500 मिलियन यानी 50 करोड़ का हो चुका है और लगातार बढ़ता ही जा रहा है। अब हम आपको बताएंगे कि PUBG की गेम किसने बनाई थी या इसका मालिक कौन है। मुझे पता है कि आप ये जानने के लिए बड़े ही उतावले होंगे कि वो व्यक्ति आखिर कौन है जिसने PUBG गेम को शुरुआत की थी या जिस जो PUBG गेम का मालिक है। तो दोस्तों वो शख्स है, उसका नाम है Brendon Green. आपको ये जानकर बहुत हैरानी होगी कि PUBG मेकर Brendon Green एक प्रोफेशनल गेम डिज़ाइनर नहीं है, बल्कि एक फ़ोटोग्राफ़र हैं जिन्होंने PUBG गेम को बनाया है। लेकिन उनको थोड़ा बहुत बहुत वेब डिज़ाइनिंग और थोड़ा बहुत ग्राफिक्स डिज़ाइनिंग भी आता था, जिसके चलते उन्होंने थोड़ी और मेहनत के चलते ये, ये गेम बना डाली। Brendon Green ने PUBG के अलावा और भी बहुत सारे गेम बनाए थे जिनके नाम है बैटल रॉयल और H one Z one king of the kill. दोस्तों अब हम आपको बताएंगे कि आखिर Brendon Green ने PUBG गेम को क्यों बनाया। वो कहते हैं ना कि जब दिल टूटता है तो आवाज़ नहीं आती पर दर्द बहुत होता है। PUBG को बनाने की वजह भी एक Brendon Green का दिल टूटना था। कहा जाता है कि Brendon Green को एक लड़की से प्यार हो गया था और कुछ समय तक साथ रहने के बाद उन्होंने शादी करने का फैसला किया और वो दोनों शादी करने के बाद आयरलैंड से ब्राज़ील जाकर रहने लगे। थोड़े टाइम तक तो सब ठीक चलता रहा, लेकिन Brendon Green की माली हालत या पैसे कम होने के कारण, यानी पैसे की कमी की वजह से उनकी बीवी ने उन्हें तलाक दे दिया और इस इस दर्द या इसको अपमान समझकर Brendon Green अपने साथ लेकर वापस आयरलैंड आ गए। इस अपमान की वजह से Brendon Green बहुत ही ज़्यादा डिप्रेशन में आ गए थे, लेकिन उन्होंने ठान लिया था कि अब कुछ ऐसा करना है या ऐसा करके दिखाना है, इतना पैसा कमाना है जिससे जिसने भी मुझे वो छोड़ा हो एक दिन पछताए। अब बस यही से Brendon Green ने PUBG बनाने के सफ़र की शुरुआत की। दोस्तों अब हमको बताएंगे कि कैसे हुई थी PUBG के सफ़र की शुरुआत या कैसे कौन सी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा था। <clears throat> शुरुआत में तो Brendon Green को काफ़ी सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। Brendon Green ने सबसे पहले जो गेम बनाया था उसका नाम था बैटल रॉयल। ये गेम बहुत फेमस हुआ, लेकिन फिर भी इस गेम को वो, वो मुकाम नहीं हासिल हो सका जो कि अभी PUBG को मिला हुआ है। इस गेम की पॉपुलैरिटी कब देखकर एक गेमिंग कंपनी ने Brendon Green को जॉब ऑफर की, क्योंकि वो भी एक बैटल रॉयल ग्रीन गेम बनाना चाहते थे। इस कंपनी का नाम था Sony online entertainment. Brendon Green वहाँ पर जॉब करने लगे और उन्होंने सोनी के साथ मिलकर एक गेम बनाया जिसका नाम था H one Z one king of the kill.
ये गेम बहुत ही ज़्यादा लोकप्रिय हुआ। बस यहीं से ब्रैंडन की किस्मत बदलने वाली थी। साउथ कोरिया का एक गेम डेवलपर था जिसकी कंपनी का नाम था ब्लू होल। इस बंदे को भी एक गेम बनाना था। उसने बड़ी रिसर्च की जिसके बाद उसे Brendon Green के बारे में पता चला और उसने ब्रैंडन को साउथ कोरिया बुला लिया। यहाँ पर PUBG के सफ़र की शुरुआत हुई थी और दो साल की कड़ी मेहनत के बाद फाइनली फरवरी 2018 में उन्होंने PUBG गेम को लॉन्च कर दिया और आज PUBG गेम की कामयाबी आप सभी देख सकते हैं। तो तो दोस्तों ये थी हमारी आज की जानकारी। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे Like और share जरूर करें और हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। धन्यवाद।